चिकित्सा क्षेत्र में अस्पताल के साथ ही साथ फार्मेसी का भी काफी बड़ा महत्व है, लेकिन कई फार्मेसी मालिक बिना किसी अधिकृत डिग्री और अधिकार से दवाइयां बेच रहे हैं, जिसके चलते जनता फाउंडेशन द्वारा ऐसी फार्मेसी के खिलाफ मुहिम छेड़ी गई है। दरअसल कुछ दिनों पहले जनता फाउंडेशन द्वारा अध्यक्ष जिशान सिद्दीकी के नेतृत्व में गुप्त स्टिंग ऑपरेशन चलाया गया था, जहां निष्पन्न हुआ कि nagpur स्थित धन्वंतरी मेडिकल शॉप में बिना किसी डॉक्टरी सब्सक्रिप्शन के दवाइयां बेची जा रही हैं और इसके पहले भी धन्वंतरी मेडिकल के विरुद्ध में शिकायतें आ चुकी थी और उसी के बीच अब जनता फाउंडेशन द्वारा अन्न एवं औषधि प्रशासन में शिकायत दर्ज की गई है। इस वक्त अध्यक्ष जिशान सिद्दीकी ने तीव्र आंदोलन का इशारा भी दिया।
दर्शकों, वैसे देखा जाए तो डॉक्टर्स के बाद फार्मेसी का काफी बड़ा महत्व है, क्योंकि कहीं ना कहीं सभी बीमारियों की दवाइयाँ फार्मेसी में मिलती है। लेकिन कई बार फार्मेसी और फार्मेसी मालिकों के जिस प्रकार से व्यवहार रहता है उस प्रकार से जनता की लूट मची हुई है। और इसी मुद्दे को लेकर हमारे साथ जनता फाउंडेशन के जिशान सिद्दीकी मौजूद है, जिन्होंने कि इस पूरे व्यवहार के खिलाफ मुहिम छेड़ी है। जिशान जी, क्या है मुद्दा, आप जनता को बताइए पूरा संक्षिप्त रूप से, क्या आखिर परिस्थिति है?
मैं काजी जिशान सिद्दीकी, जनता फाउंडेशन प्रेसिडेंट। ये अभी हमारी मुहिम फार्मेसीज के अगेंस्ट में चल रही है। हॉस्पिटल्स में भी जो लूट चलती है उसके अगेंस्ट हमारी मुहिम हमेशा कंटिन्यूअसली रहती है। फार्मेसीज में देखिए, कई जगह देखने में आता है कि कोई मजबूर व्यक्ति रहता है, गरीब व्यक्ति रहता है, उसको जैसा डॉक्टर ने 4 गोली का प्रिस्क्रिप्शन दिया 2 दिन का, फार्मेसी वो जाके 4 गोली मांगता है तो कई फार्मेसी में उसको मजबूर किया जाता है कि आपको पूरा का पूरा 10 गोली का पत्ता ही लेना पड़ेगा। जबकि इसके अंदर में माननीय कोर्ट के ऑर्डर्स आए हुए हैं कि अगर किसी के पास में डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन है 4 गोली का तो आप उसको मजबूर नहीं कर सकते पूरा पत्ता लेने के लिए। इसके पहले भी मैंने 2019-20 में जब यहाँ पर FDA के असिस्टेंट कमिश्नर शेंडे साहब थे, तब भी हमारी मुहिम थी, तब भी हमने यहाँ पर नोटिफिकेशन सबको जारी करवाए थे। अभी फिर हमारी ये मुहिम इसके अगेंस्ट में शुरू है। दूसरी बात, कई मेडिकल स्टोर्स में देखने में आता है कि फार्मासिस्ट की गैर मौजूदगी में मेडिसिन बेची जाती है। ऐसा ही एक फार्मेसी का धन्वंतरी मेडिकल स्टोर्स है nagpur में गोदनी स्थित, उनका लाइसेंस अभी हमने 3 महीने के लिए सस्पेंड करवा दी है। वो उस फार्मेसी की बार बार मेरे पास शिकायतें आ रही थी कि यहाँ पर फार्मासिस्ट की गैर मौजूदगी में मेडिसिन बेची जाती है। ये हो सकता है सुनने में कुछ फार्मासिस्ट भाइयों को हार्श लगे कि ये तो हर कोई कर रहा है, लेकिन मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि ये एक बहुत ही ज्यादा जिम्मेदारी का काम है। कोई भी बंदा जनता का, अगर आम जनता है कि वो फार्मेसी में जाती है तो आपके भरोसे पर जाती है, वहां पर अगर फार्मासिस्ट मौजूद ही नहीं है कोई अनपढ़ व्यक्ति है जिसको इसकी फील्ड का नॉलेज नहीं है, वो व्यक्ति दवा बेचता है। कई केसेस हमने खुद देख लिए कि भैया मैंने मेडिकल स्टोर से डायरेक्ट मेडिसिन खरीदा, किडनी पे इफेक्ट आ गया या तबीयत और डबल खराब हो गई। कोई ऐसे व्यक्ति से मेडिसिन खरीद ले जो जानकार नहीं है और दवा खाने से मर जाए तो इसके लिए कौन जवाबदार रहेगा? वैसे ही धनवंतरी मेडिकल स्टोर्स की जब बार बार मेरे पास शिकायतें आ रही थी तो मैं खुद उनका कस्टमर बन गया। मैं आपको वीडियो दूंगा, हमने उनका स्टिंग ऑपरेशन करा, आप वो वीडियो में देख सकते हैं बाकायदा कि जो बंदा है धनवंतरी मेडिकल स्टोर्स में जो मेडिसिन बेच रहा है हमको, फार्मासिस्ट नहीं है। मैं उनसे मेडिसिन मांग रहा हूँ तो वो अपने फोन में ऐसा गूगल पर डाल डाल के मेडिसिन ढूंढ रहे हैं और उससे मैच करके मेडिसिन दे रहे हैं। मैंने उनसे मेडिसिन दूसरी मांगा, उन्होंने मेडिसिन मेरे को <coughs> दूसरी दिया। इस चीज का वीडियो के साथ में हमने बाकायदा FDA में लिखित शिकायत किया कि धनवंतरी मेडिकल स्टोर्स में विदाउट फार्मासिस्ट मेडिसिन बेची जाती है और इनका लाइसेंस रद्द करने की मेहरबानी करें। FDA प्रशासन काफी नींद में रहता है इन चीजों को लेकर के, उनको अच्छे तरीके से पहले कार्रवाई उन्होंने नहीं करे। जब कंटिन्यूसली हम पीछे पड़े रहे, हमने अपने तरीके से इन पर प्रेशर बोलो, हमने इनके पीछे जब फॉलोअप लेना शुरू करा तब जाकर के इन्होंने अपने ड्रग इंस्पेक्टर्स को वहां पर भेजा। FDA के खुद ड्रग इंस्पेक्टर ने जब वहां से मेडिसिन खरीदी तो इन्होंने पाया कि वहां पर एक्सपायरी डेट वाली मेडिसिन पकड़ी गई जो कि not for sale वाले डब्बे में भी नहीं थी, सफाई मेंटेन नहीं है, ऐसी सब कलमें लगाई गई FDA के थ्रू। दूसरी बात, एक महीने में धनवंतरी मेडिकल स्टोर्स ने सिर्फ 24 बिल शो किया, मतलब दिन का एक बिल भी वो जनरेट नहीं कर रहे हैं। ऐसे कई अनेक गैर कानूनी कार्य वहां पर चल रहे हैं।
जनता फाउंडेशन की ओर से अभी तक क्या कार्रवाई की गई? आपने जो मुहिम छेड़ी है उसका पहला क्या चरण था?
उसका पहला चरण ही मैं आपको अभी बताया हूं कि 3 महीने के लिए धनवंतरी मेडिकल स्टोर्स का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। पहले एक महीने के एक हफ्ते के लिए हुआ था, उसके बाद भी हम इनके पीछे पड़े थे कि आप ये लॉलीपॉप मत दो, एक हफ्ते के लिए किसी का लाइसेंस रद्द करके हमको, अब जाके 3 महीने के लिए रद्द हुआ। लेकिन मेरा कहना यह है कि अगर कोई बिना फार्मासिस्ट के मेडिसिन बेच रहा है तो कानून के तौर पर उसका लाइसेंस परमानेंट तौर पर रद्द करके FDA ने एक मिसाल nagpur शहर के अंदर में कायम करना चाहिए, जिससे जनता के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है वो जान से खिलवाड़ होने का काम रुक जाए। किसी दिन अगर कोई मेडिसिन स्टोर से मेडिसिन खरीद कर मर जाता है, कुछ हो जाता है, तो उसके लिए पूरे तरीके से FDA प्रशासन भी जवाबदार रहेगा। जैसा आप दूसरी चीजों में कार्रवाई करते हो, ये भी लोगों के जान से खिलवाड़ हो रही है, यहाँ पर आपने कार्रवाई करना चाहिए। अभी हम मुंबई में FDA के जो कमिश्नर बैठते हैं उनसे भी हम मांग करने वाले हैं कि धनवंतरी मेडिकल स्टोर्स के लाइसेंस को हमेशा के तौर के लिए रद्द किया जाए। बाकायदा FDA मेरे को लिखित जवाब दे रहा है कि वो जो बंदा है जो मुझको मेडिसिन दिया है वो फार्मासिस्ट नहीं है, इसका पूरा वीडियो भी अवेलेबल है, तो इस पर कार्रवाई होना चाहिए। हम इतना मानते हैं कि हम कंटिन्यू इनके पीछे पड़े रहे तो इन्होंने 3 महीने के लिए उस फार्मेसी का लाइसेंस रद्द किया है। आगे क्या होता है आपको बताया जाएगा, और अगर सही तरीके से FDA work नहीं करता है तो हम अपने तरीके से काम करवाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे।
जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
दर्शकों, जिस प्रकार से आपने देखा कि एफडीए प्रशासन आज भी नींद में है, ऐसी आवाज जनता फाउंडेशन द्वारा उठाई गई। जिशान सिद्दीकी से हमने बात की, जिनका कहना है कि गैर फार्मासिस्ट जो कि जिनके पास किसी भी प्रकार की डिग्री नहीं, किसी भी प्रकार की अधिकृत डिग्री ना होते हुए वह आज दवाइयाँ बेच रहे हैं, जो कि जनता की जान से खिलवाड़ है। ऐसा आवाज जनता फाउंडेशन द्वारा उठाया गया है। तो देखते हैं आगे इसका क्या असर पड़ता है और किस प्रकार से इसका असर होता है। साथ ही साथ बीसीएन परिवार की ओर से एक विशेष रूप से विनती करना चाहता हूं कि जिस प्रकार से आप दवाइयां खरीदते हैं उसका पूरा का पूरा मुआयना करते हुए दवाइयां खरीदें, ताकि आपकी जान से किसी भी प्रकार की जोखिम ना हो। INBCN news के लिए कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ मैं मनीष टेमरे।